तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्रेनेडियर रेजिमेंट सेंटर जबलपुर से, जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई थी कुक, टेलर, बार्बर, चौकीदार, सफाई वाला के लिए, उसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, यानी जो आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करना होगा ऑफलाइन मोड से फॉर्म को फिलअप करना होगा, कैसे आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। और नोटिफिकेशन की जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से जा कर के आप नोटिफिकेशन की कंप्लीट जानकारी को चेक कर सकते हैं और साथ ही साथ वहां से आप एप्लीकेशन फॉर्म को भी डाउनलोड कर पाएंगे। और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा। जो आपका लेटेस्ट फोटो होगा उसे आप चिपकाएंगे और उसे आपको यहाँ पे अटेस्टेड भी करना होगा, यानी आपको फोटो के ऊपर क्रॉस सिग्नेचर कर देना होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना होगा, जिसमें कि सबसे पहले आपको पोस्ट नेम देना होगा, जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं। इसके बाद आपको अपना नेम देना होगा, फुल नेम अपना फिलअप करेंगे। इसके बाद आपको फादर नेम या तो आपको हस्बैंड नेम देना होगा। इसके बाद जो आपका जेंडर होगा मेल फीमेल उसे आपको देना होगा। और इसके बाद जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा उसे आप लिखेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको दिया गया है आपको एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से अपना एज कैलकुलेट करना होगा और कैलकुलेट करने के बाद जितना भी आपका एज आएगा ईयर में आपको यहाँ पे अपना एज इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे कैटेगरी दी गई है, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं S C, S T, O B C, P H, E W S या ई एस एम, उसमें आपको यहाँ पे बॉक्स में टिक कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया नंबर एट में आपको रिलीजन और नेशनलिटी आपको देने के लिए, तो सबसे पहले आपको रिलीजन देना होगा और इसके बाद आपको एंड लिख करके इसके बाद जो आपकी नेशनलिटी होगी यानी आपको यहाँ पे इंडियन लिखना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको देने के लिए, तो यहाँ पे जो भी आपका क्वालिफिकेशन होगा टेंथ ट्वेल्थ उसे आपको देना होगा। इसके बाद आपको कॉलेज या स्कूल का नेम देना होगा। इसके बाद जिस भी बोर्ड या यूनिवर्सिटी से आप क्वालिफाई होंगे उसका नाम आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद जितना भी आपका परसेंटेज होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद नंबर टेन में आपको दिया गया है वर्क एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे देने के लिए, अगर आपके पास जिस भी पोस्ट में फॉर्म फिलअप करते हैं और उसमें आपके पास वर्क एक्सपीरियंस होगा तो यहाँ पे आप डिटेल को दे सकते हैं। तो यहाँ पे जो आपको बेसिकली डिटेल फिलअप करना होगा, इसमें सबसे पहले आपको कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन नेम देना होगा जहाँ से आपको एक्सपीरियंस मिला होगा और कब से कब तक आप सर्विस किए हुए हैं उसका डिटेल आपको यहाँ पे दे देना होगा। इसके बाद नीचे आपको दिया गया एड्रेस को फिलअप करने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले आपको दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस यानी जो आपका पत्राचार का पता है उसे आपको फिलअप करना होगा। और सबसे पहले आपको हाउस नंबर या तो आपको स्ट्रीट देना होगा, इसके बाद आपको विलेज का नेम देना होगा, इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम, स्टेट नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। फिलअप करने के बाद इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें परमानेंट यानी जो आपका अस्थायी पता है उसे आपको फिलअप करने के लिए दिया गया है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले हाउस या स्ट्रीट देना होगा, इसके बाद विलेज, पोस्ट ऑफिस का नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम, स्टेट नेम और इसके बाद जो आपका एरिया पिन कोड होगा उसे आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। फिलअप करने के बाद इसके बाद आपको ईमेल आईडी देना होगा, जो आपका ईमेल आईडी होगा। इसके बाद आपको आधार नंबर देना होगा, जो आपका आधार नंबर होगा। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया अगर आपका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में रजिस्ट्रेशन होगा तो यहाँ पे आप यस लिख सकते हैं, होगा तो यस लिखेंगे, नहीं होगा तो आपको नो लिखना होगा। अगर आप यहाँ पे यस करते हैं तो आपको यहाँ पे नीचे आपको बताया गया है रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना होगा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का। रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, उसका नंबर आपको देना होगा। और इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का नेम आपको देना होगा जहां से आपका रजिस्ट्रेशन हुआ होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया डिक्लेरेशन, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे दिया गया है पोस्ट नेम आपको देने के लिए जिस पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैटेगरी आपको इसमें देना होगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया डेट आपको देने के लिए, तो यहाँ पे आप डेट लिखेंगे जिस भी डेट में फॉर्म को फिलअप करते हैं और यहाँ पे आपको अपना फुल सिग्नेचर कर देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे ऑफिस रिकॉर्ड के लिए दिया गया डिटेल को, इसमें आपको कोई भी डिटेल फिलअप नहीं करना होगा। और नीचे यहाँ पे एडमिट कार्ड के लिए फॉर्म दिया गया है जिसमें कि आपको अपना नेम देना होगा। इसके बाद आपको फादर का नेम देना होगा, डेट ऑफ बर्थ देना होगा। इसके बाद जो आपकी कैटेगरी होगी general, S C, S T, O B C, जो आपकी कैटेगरी होगी उसे आपको लिखना होगा। यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा और उसे आपको सेल्फ अटेस्टेड कर लेना होगा, यानी आपके फोटो के ऊपर क्रॉस सिग्नेचर करना होगा। और इसके बाद जो आपका कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस होगा उसे आप यहाँ पे फिलअप कर लेंगे। फिलअप करने के बाद इसके बाद यहाँ पे भी आपको नंबर सिक्स से नंबर नाइन तक आपको दिया गया है ऑफिस यूज के लिए, तो इसमें आपको कोई भी डिटेल फिलअप नहीं करना होगा। तो इसमें जो आपको फॉर्म मिलेगा टोटल यहाँ पे तीन पेजों में आपको फॉर्म मिल जाएगा। तो आपको कंप्लीट जानकारी हो गई होगी कैसे आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना होगा। और इसके बाद बात करते हैं कौन कौन से आपको इसमें डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो जो भी आप इस फॉर्म से डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी यहाँ पे दे दिया गया है, मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। सभी के लिए यहाँ पे मैंने एक डॉक्यूमेंट लिस्ट बनाया हुआ है। इसका लिंक आप लोगों को, यानी इस पीडीएफ का लिंक आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें जो आपको डॉक्यूमेंट लगाना हो, सबसे पहले आपको इसमें बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा, बना होगा तो उसे आप लगा सकते हैं, नहीं बना होगा तो उसके स्थान पे आप टेंथ का सर्टिफिकेट लगा देंगे। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगाना होगा, जो भी क्वालिफिकेशन आप दिखाते हैं एप्लीकेशन फॉर्म में उसके अनुसार आप लगाएंगे मार्कशीट और सर्टिफिकेट। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप इसमें एस सी, एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। इसके बाद आपको अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप यहाँ पे फॉर्म में दिखाते हैं एक्सपीरियंस को तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी आप लगाएंगे। और इसके बाद आपको दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ देना होगा जो कि आपको एक्स्ट्रा देना होगा और उसे आपको अटेस्टेड भी करना होगा। उसके साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व भी देना होगा जिसपे कि आपको पच्चीस रुपये का डाक टिकट चिपकाना होगा। और उसके साथ में आपको आधार कार्ड का भी फोटोकॉपी लगाना होगा, क्योंकि आप एप्लीकेशन फॉर्म में आधार नंबर दिखाए हुए हैं तो आपको आधार का भी फोटोकॉपी लगाना होगा। अगर आप पी एच कैंडिडेट होंगे तो उसका भी सर्टिफिकेट लगाएंगे, या तो आप ई एस एम कैंडिडेट होंगे तो अपना डिस्चार्ज सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा। और जो भी यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट लगाते हैं सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड लगाना होगा, यानी आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट पे अपना सिग्नेचर कर देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे इसी में आपको एड्रेस मिल जाएगा, इस एड्रेस पे आपको फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। और इसमें जो आपको सेंड करना होगा केवल आपको यहाँ पे ऑर्डर नहीं पोस्ट करना होगा, यानी आपको केवल यहाँ पे साधारण पोस्ट कर देना होगा। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए आप यहाँ पे चौबीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और आपको इसी डेट से अपना एज भी कैलकुलेट करके फॉर्म में दिखाना होगा। तो आपको जानकारी हो गई होगी कौन-कौन से आपको इसमें डॉक्यूमेंट लगाने होंगे। और इसके बाद बात करते हैं इन्वॉल्व के ऊपर आपको एड्रेस कैसे लिखना होगा, जो कि यहाँ पे बेसिकली आपको दो इन्वॉल्व लेने होंगे, एक तो आपको बड़ा लेना होगा और एक आपको छोटा इन्वॉल्व लेना होगा। तो जो आपका बड़ा इन्वॉल्व होगा उसके ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप, इसके बाद आपको पोस्ट नेम अपना देना होगा। बहुत सारे फ्रेंड्स यहाँ पे ऊपर नहीं लिखते हैं, केवल यहाँ पे सेंटर का एड्रेस और इसके बाद अपना एड्रेस लिख करके सेंड कर देते हैं, तो इस वजह से भी उनका फॉर्म फिल जो है रिजेक्ट हो जाता है। तो ऊपर आपको सबसे पहले लिखना होगा application for the post आप, इसके बाद आपको पोस्ट नेम देना होगा, इसके बाद नीचे आपको टू लिखना होगा और लिखने के बाद इसके नीचे आपको सेंटर का जो फुल एड्रेस होगा जो कि आपको डॉक्यूमेंट लिस्ट से मिल जाएगा वहाँ से आपको लिख लेना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको फॉर्म लिखना होगा और इसके बाद जो आपका एड्रेस होगा एड्रेस अपना इसमें लिख देंगे। और इसके बाद आपका जो सेकंड वाला इन्वॉल्व होगा जो कि आपको बेसिकली दो इन्वॉल्व लेना था, तो जो आपका छोटा इन्वॉल्व होगा उसके ऊपर आपको टू लिखना होगा, जो कि आपका सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व होगा उसके ऊपर टू लिखेंगे। और इसके बाद नीचे जो आपका एड्रेस होगा उसे आपको लिखना होगा और यहाँ पे आपको पच्चीस रुपये का डाक टिकट चिपका करके इसके बाद आपको सेंड करना होगा। तो जो आपका बड़ा इन्वॉल्व होगा उसके अंदर जो आपको डालने होंगे सभी आपका जो डॉक्यूमेंट होगा, education qualification, caste certificate, Aadhaar card सभी आपको डालना होगा। सेल्फ अटेस्टेड आपको डालना होगा, दो एक्स्ट्रा फोटो आपको डालना होगा। इसके बाद एक आपको सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व डालना होगा जो कि पच्चीस रुपये का डाक टिकट चिपका करके डालेंगे और इसके बाद आपको आर्डर नहीं पोस्ट कर देना होगा। इसमें आपको स्पीड पोस्ट या तो आपको रजिस्टर्ड पोस्ट नहीं करना होगा। अगर आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट कर देते हैं तो आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो केवल आपको यहाँ पे आर्डर नहीं पोस्ट कर देना होगा। तो आपको कंप्लीट जानकारी हो गई होगी कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है, डॉक्यूमेंट कैसे लगाना है, इनवलप के ऊपर आपको एड्रेस को कैसे लिखना होगा, कंप्लीट जानकारी आपको मिल गई होगी। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो आप नीचे कौन से comment कर सकते हैं, वहाँ पे आपको जानकारी दे दूंगा। या तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट नौकरी न्यू डॉट इन पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप जानकारी को चेक कर सकते हैं। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।